बच्चों नमस्कार, गणित की कक्षा में आपका स्वागत है। बच्चों आज हम गणित की कक्षा में कक्षा तीसरी का अध्याय ग्यारह मुद्रा पे कुछ चर्चाएँ करेंगे तथा अपनी कुछ अवधारणाओं को स्पष्ट करेंगे। बच्चों जैसा आप देख रहे हैं, आपको यहाँ पे कुछ नोटें दिखाई दे रहे हैं और कुछ सिक्के भी दिखाई दे रहे होंगे। बच्चों ये आपने कहाँ पे देखा है? जी हाँ, आपने अपने घरों में इनको देखा होगा। बच्चों ये हमारे क्या काम आते हैं? तो आप देखे होंगे कि जब हम फल के दुकान या हम किसी होटल में या हम किसी किराना दुकान में जाते हैं तो हमें सामान के बदले इन्हीं नोटों को देना पड़ता है। आज हम इसी के बारे में जानेंगे कि ये नोट अलग-अलग होते हैं तो इनका मान क्या होता है और हम इसे कैसे उपयोग में लाते हैं। बच्चों अब मैं आपको बारी-बारी से कुछ नोट दिखाते जाऊंगा, आप उसे पहचानते जाइएगा। तो बच्चों आपको यहाँ पे एक नोट दिखाई दे रहा है। ये कितने का नोट है बच्चों? एक रुपए का। बच्चों एक रुपए का आपको सिक्का भी दिखाई दे रहा है, अर्थात इसके नोट भी आते हैं और सिक्के भी आते हैं। इसी प्रकार से आपको देखिए दो रुपए दिखाई दे रहे हैं, इसके नोट भी आते हैं और सिक्के भी। अब देखिए आपको कितना दिखाई दे रहा है बच्चों? पाँच रुपया। इसके भी नोट हैं और सिक्के भी हैं। इसी प्रकार से आप देखिए अब आपको क्या दिख रहा है बच्चों? दस रुपया। अब आपको दस रुपये में दो नोट दिखाई दे रहे हैं। तो बच्चों ऊपर का जो नोट आपको दिखाई दे रहा है यह पहले का छपा हुआ है। जो ये नीचे वाला नोट है ये अभी प्रचलन में ज़्यादा है और अभी-अभी छपा हुआ है। आप इन दोनों में से कोई से भी नोट का उपयोग कर सकते हैं। और बच्चों आजकल तो दस रुपए के सिक्के भी आ गए हैं। आप देखिए आपको दस रुपए का सिक्का भी दिखाई दे रहा है। इसी प्रकार बच्चों अब देखिए आपको कौन सा नोट दिखाई दे रहा है बच्चों? बीस रुपए का। इसमें भी आपको एक नोट पुराना दिख रहा होगा और एक नोट नया, जो वर्तमान में नया-नया छपा है। इसी प्रकार बच्चों पचास रुपए के नोट भी होते हैं। इसमें भी आपको दो नोट दिखाई दे रहे हैं, एक पुराना नोट है और एक नया है।
अब आप देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है बच्चों, सौ रुपये का नोट। इसमें भी आपको दो नोट दिखाई दे रहे होंगे। जो सौ रुपये का ऊपर का नोट है यह वर्तमान में छापे गए नोट हैं और जो नीचे हैं यह पुराने समय में छापे हुए नोट हैं। इसी प्रकार बच्चों 200 के नोट भी होते हैं, 500 के नोट भी होते हैं और 2000 के नोट भी होते हैं। इन नोटों की मदद से हम दुकान में से सामान खरीद सकते हैं। बच्चों इसी प्रकार कुछ सिक्के भी होते हैं जो कि पैसे होते हैं। आपको यहाँ पे कुछ सिक्के दिखाई दे रहे हैं। बच्चों इनमें से कुछ सिक्के तो आपको अपने घरों में भी दिखाई दिए होंगे, परंतु कुछ सिक्के अब दिखाई नहीं देते। आप जब अपने माता-पिता से पूछेंगे तो वो आपको बताएंगे कि हाँ, उन्होंने इन सिक्कों का उपयोग किया है या पुराने समय में चलते थे। जैसे एक पैसे का सिक्का, पाँच पैसे के सिक्के, दो पैसे के सिक्के, दस पैसे के सिक्के, पच्चीस पैसे के सिक्के और पचास पैसे के सिक्के। यह सभी सिक्के पहले चलते थे, परंतु वर्तमान में अब यह उपयोग में नहीं लाए जाते हैं। परंतु बच्चों नीचे आप देख रहे होंगे तो एक रुपये का सिक्का, दो रुपये का सिक्का, पाँच रुपये का सिक्का और दस रुपये का सिक्का, ये सभी सिक्के अभी वर्तमान में प्रचलन में हैं। आइए बच्चों अब हम देखते हैं कि इन सिक्कों और नोटों को आप पढ़ पाते हैं या नहीं। तो बच्चों आप देखिए, आपको यहाँ पे एक चित्र दिखाई दे रहा है। आप देखिए कि एक तरफ सिक्के और नोट बने हुए हैं और दूसरी तरफ उनका मान दिया गया है। आइए बच्चों हम देखते हैं कि इसमें कितने रुपए हैं और कितने पैसे हैं। तो बच्चों सबसे ऊपर देखिए, जो मैं आपको अभ्यास करा रहा हूँ उसमें देखिए आप एक रुपये का एक नोट है, पचास पैसे के एक सिक्के हैं और पच्चीस पैसे के एक सिक्के हैं। तो अब हमें बताना है कि कितने रुपए हैं और कितने पैसे हैं। तो बच्चों रुपए में यहाँ पे एक रुपये आएगा क्योंकि हमारे पास एक रुपये का सिर्फ एक नोट है। और पैसे में तो देखिए बच्चों, पैसे में हमारे पास दो सिक्के हैं, एक पचास पैसे का है और एक पच्चीस पैसे का है। दोनों को हम जोड़ देंगे तो कितना आएगा बच्चों, पचास पैसे धन पच्चीस पैसे कितने हो जाएंगे बच्चों, पचहत्तर पैसे। तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा एक रुपये पचहत्तर पैसे। हम इसे बाजू में लिख देंगे।
इसी प्रकार आप नीचे के दोनों नोटों को और सिक्कों को देखिए और बताइए कि कितने रुपए हैं और कितने पैसे हैं। ये अभ्यास आपके पाठ्य पुस्तक में दिया हुआ है, आप जाइए और करके देखिए। आइए बच्चों, अब हम गणितीय रूप में इसी का अभ्यास करके देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए बच्चों, आपको कुछ रुपए और पैसे दिए गए हैं। आपको जोड़ के बताना है कि कुल कितने रुपए हो रहे हैं और कितने पैसे। बच्चों, मैं आपको पहला अभ्यास कराता हूँ, इसी प्रकार से आप अन्य अभ्यास करके देखिएगा। तो बच्चों, आप देखिए कि सबसे ऊपर में हमें कितना लिखा हुआ है बच्चों, दस रुपये धन पाँच रुपये धन दस पैसे धन पाँच पैसे। तो बच्चों, अब आप कीजिए रुपए को रुपए में जोड़िए और पैसे को पैसे में जोड़िए। तो दस रुपये धन पाँच रुपये कितने हो जाएंगे बच्चों, सोचिए, पंद्रह रुपये। तो यहाँ पे हमारे पास कितने आ गए, पंद्रह रुपये। इसी प्रकार दस पैसे धन पाँच पैसे, इनको भी जोड़ दीजिए। दस धन पाँच कितना होगा बच्चों, पंद्रह। तो यहाँ पे पैसे भी कितने आ जाएंगे, पंद्रह पैसे। तो हमारा उत्तर हो जाएगा पंद्रह रुपये पंद्रह पैसे। चलिए बच्चों, मैं आपको एक अभ्यास और करा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे नीचे में कितना दिया है बच्चों, बीस रुपये धन एक रुपये धन पच्चीस पैसे। तो रुपए में हमें दो बार दिए गए हैं और पैसे सिर्फ एक बार, तो रुपए को रुपए में जोड़ दीजिए। तो बीस रुपये धन एक रुपये कितना हो गया बच्चों, इक्कीस रुपये। और पैसे कितने थे बच्चों, पच्चीस पैसे। तो हमारा उत्तर हो जाएगा इक्कीस रुपये पच्चीस पैसे। अब बच्चों, बाकी के प्रश्न आप अभ्यास में करके देखिएगा, ये आपको आपके पाठ्य पुस्तक में मिल जाएगा। और अगर आपको कोई समस्या आती है तो आप अपने घर के बड़ों से पूछ लीजिएगा या अपने शिक्षक की भी मदद ले सकते हैं। आइए बच्चों, अब हम एक खेल खेलते हैं। ये खेल बड़ा मज़ेदार है बच्चों, आप इसे अपने घर में अभ्यास के रूप में करके देखिएगा। आप चाहें तो आपके स्कूल में जो संपर्क किट आया हुआ था उसमें नोट आपको दिए गए थे, उसमें आपको नोट आसानी से प्राप्त हो जाएंगे। तो आप या तो नोट वहाँ से ले लीजिए या फिर ड्राइंग करके खुद भी बना सकते हैं। इस तरह एक दुकान तैयार करनी है, जिसमें देखिए यहाँ पे हमें ट्रक की कीमत कितनी दी गई है, अट्ठारह रुपये।
यहाँ पे जो सीटी है उसकी कीमत दी गई है ग्यारह रुपये। आपको यहाँ पे एक झुनझुना भी दिखाई दे रहा है, उसकी कीमत कितनी है बच्चों? सात रुपये। जो गुड़िया बनी हुई है उसकी कीमत है पचपन रुपये और जो ड्रम वाला खिलौना है उसकी कीमत है बारह रुपये। इस प्रकार अलग-अलग खिलौनों की कीमत अलग-अलग है। आपको गतिविधि करना है जिसमें आप इन खिलौनों को दूसरे बच्चों को बेचना है। वह जो नोट बनाए थे आपने, वह नोट लेकर आएंगे और आपको इतने पैसे लेके इस खिलौने को उनको देना है। बच्चों, ये गतिविधि आप घर में करके देखिएगा। हो सकता है कि कोई बच्चा अधिक नोट बनाया हो तो वह दो खिलौने या तीन खिलौने भी ले सकता है। तो आप इन सभी खिलौने की कीमत को जोड़ के उससे कुल कीमत लीजिएगा। जब आप सामने वाले बच्चे से कीमत लेंगे तो आप उसे भी कीमत जोड़ने के लिए कहिएगा कि उसने कुल कितनी कीमत की खिलौने खरीदे हैं। ठीक है बच्चों, आप ये अभ्यास करके देखिए, आपको बहुत मज़ा आएगा। चलो बच्चों, अब हम एक अभ्यास करके देखते हैं। ये आपको मौखिक बताने हैं। जैसे एक चॉकलेट हमें पचास पैसे में मिलती है और हमारे पास अगर दस पैसे के सिक्के हैं तो हमें कितने सिक्के देने होंगे? तो बच्चों, यहाँ पे आप देखिए कि चॉकलेट की कीमत कितनी है, पचास पैसे, और हमारे पास कितने पैसे के सिक्के हैं, दस पैसे। तो आप बच्चों, आप जोड़ते जाइए, दस पैसे का एक सिक्का, फिर अगर उसमें हम दस पैसे और जोड़ देंगे तो कितने हो जाएंगे बच्चों, बीस पैसे। तो दस पैसे, बीस पैसे, तीस पैसे, चालीस पैसे और पचास पैसे। तो पचास पैसे होने के लिए हमें कितने सिक्के लगे बच्चों, पाँच सिक्के। अर्थात हमें दस पैसे के पाँच सिक्के देने होंगे ताकि हमें पचास पैसे के चॉकलेट मिल जाए। इसी प्रकार बच्चों, और भी कई मौखिक प्रश्न आपको आपके पाठ्य पुस्तक में दिए गए हैं, आप जाइए और उनको हल करके देखिएगा। अब बच्चों, हम एक और अभ्यास करके देखते हैं। जैसे बच्चों, हमें एक किताब लेनी है जिसकी कीमत है आठ रुपये। अब बच्चों, हमें आठ रुपये देना है तो हम कितने तरीके से दुकानदार को वह आठ रुपये दे सकते हैं। तो चलो बच्चों, मैं पहला तरीका बताता हूँ।
तो देखिए, आपको कुल कितने रुपए देने बच्चों? आठ रुपए। तो उसमें मैं पाँच रुपए का एक नोट, दो रुपए का एक नोट और एक रुपए का एक नोट दे सकता हूँ। आप जोड़ के देखिए बच्चों, पाँच धन दो धन एक कितने आ जाएंगे? आठ रुपए। तो इस प्रकार मैंने पाँच के नोट, दो के नोट और एक के नोट देते हुए वह किताब खरीद ली। बच्चों, क्या दूसरा भी तरीका हो सकता है कि मैं अलग-अलग नोट दे के भी खरीद सकता हूँ? सोचिए। बिल्कुल, दूसरा तरीका भी हो सकता है। अगर सोचिए कि मैं दो रुपए के चार नोट दे दूं तो कुल कितने रुपए हो जाएंगे बच्चों? दो रुपये, चार रुपये, छः रुपये और आठ रुपये। तो दो रुपये के चार नोट कितने हो जाएंगे बच्चों? आठ रुपये। मैं दो रुपये के चार नोट देकर भी किताब खरीद सकता हूँ। बच्चों, अब आप सोचिए कि और कितने तरीके से मैं उस किताब को खरीद सकता हूँ। इसे आप अभ्यास के रूप में करके देखिए। अब बच्चों, हम इबारती प्रश्न करके देखते हैं जो कि आपके पाठ्यपुस्तक में दिया गया है। मैं बच्चों आपको पहला इबारती प्रश्न करके बता रहा हूँ। आप अन्य इबारती प्रश्न इसी तरीके से अपने घर में करके देखिएगा। जैसे बच्चों, पहले प्रश्न में दिया है कि हेमवती को किताबें खरीदने के लिए सौ रुपये की ज़रूरत है। उसके पास अभी चालीस रुपये है। किताब खरीदने के लिए उसे और कितने रुपए चाहिए? अब बच्चों आप देखिए कि किताब की कीमत कितनी है, सौ रुपये, और हेमवती के पास कितने रुपए हैं, चालीस रुपये, अर्थात उसके पास कम रुपए हैं। तो हमें देखना है कि कितने शेष रुपए बचे जो उसे और चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे बच्चों, हाँ, सौ में से चालीस को घटा देंगे। तो देखिए बच्चों, यहाँ पे हमने सौ रुपये में चालीस रुपये को घटा दिया। तो आप देखिए बच्चों, सौ में जब हम चालीस घटाएंगे तो कितना आएगा बच्चों? बिल्कुल सही, साठ रुपये। तो हम कह सकते हैं कि हेमवती को साठ रुपये और चाहिए ताकि वह यह किताब खरीद सके। बच्चों, आप अपने खेल में भी इसका उपयोग कर सकते हैं। आप कुछ नोट बना लीजिए और आपस में बच्चों में खरीदारी करके देखिए कि एक दुकानदार बन जाए और एक ग्राहक बन जाए और आपस में लेन देन करके देखिए। इस तरह आप मुद्रा का खेल खेल सकते हैं और इसमें आपको बहुत मज़ा आएगा बच्चों। आप इसे घर में भी खेल के देखिएगा।
अब बच्चों, हम मिलते हैं आपसे गणित की अगली कक्षा में कुछ नए अवधारणाओं के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।